भारत से गद्दारी करने वाले तुर्की ने शोक मना रहे ईरान पर आसमान से नमक छिड़क दिया है। तुर्की ने मदद के बहाने ईरान के हादसे का फायदा उठा लिया है। तुर्की ने जो हरकत की है वो आपको भी गुस्सा दिला देगी। खासतौर पर भारत के लोग तुर्की की इस हरकत से भड़क गए हैं, क्योंकि भारत जानता है कि तुर्की की सरकार कितनी एहसान फरामोश है। खबर के अंत तक आपको पता चल जाएगा कि कैसे ईरान की मदद के बहाने तुर्की ने भारत को आंख दिखाने की कोशिश की है। चलिए अब आपको बताते हैं कि तुर्की ने ईरान के साथ क्या किया है। दरअसल जैसे ही खबर आई कि ईरान के राष्ट्रपति और विदेश मंत्री को ले जा रहा हेलीकॉप्टर पहाड़ों में क्रैश हो गया है, इसके तुरंत बाद ईरान ने आस पड़ोस के सभी देशों से मदद मांगी। तुर्की ने मौके का फायदा उठाकर तुरंत अपना सबसे लेटेस्ट अकिंसी यूएवी यानी अनमैन्ड एरियल व्हीकल भेज दिया। अकिंसी यूएवी ने अपने अत्याधुनिक उपकरणों की मदद से ईरानी राष्ट्रपति के हेलीकॉप्टर के मलबे का पता लगा लिया। जिस समय अकिंसी हेलीकॉप्टर को ढूंढ रहा था तब उसके कैमरे से सर्च ऑपरेशन की लाइव स्ट्रीमिंग भी चल रही थी। 25 लाख से ज्यादा लोग अकिंसी में लगे कैमरे से लाइव सर्च ऑपरेशन देख रहे थे। कुछ ही घंटों में अकिंसी यूएवी दुनिया में सबसे अधिक ट्रैक किया जाने वाला विमान बन गया। इसी का फायदा उठाते हुए अकिंसी को नीचे से ऑपरेट कर रहे पायलट ने एक नीच हरकत कर दी। सफलता के बाद अकिंसी के पायलट ने ईरान के नक्शे के ऊपर तुर्की का राष्ट्रीय प्रतीक चांद और तारा बना दिया। आपको बता दें कि जब यूएवी उड़ता है तो स्क्रीन पर उसका डिजिटल पाथ यानी रास्ता ट्रैक होता रहता है। पायलट को पता था कि 25 लाख लोग अकिंसी की मूवमेंट को ट्रैक कर रहे हैं, तो क्यों ना अकिंसी की मार्केटिंग भी कर दी जाए। ऑपरेशन को सफल बताते हुए पायलट अकिंसी को ईरान के ऊपर ले गया और अकिंसी को इस तरह से उड़ाया कि डिजिटल स्क्रीन पर चांद और तारे का डिजाइन बन जाए। यह डिजाइन जानबूझकर ईरान के ऊपर बनाया गया। आपको बता दें कि अकिंसी यूएवी को बनाने वाली कंपनी के सीईओ तुर्की के राष्ट्रपति एर्दोआन के दामाद हैं। तुर्की काफी समय से अकिंसी की मार्केटिंग कर रहा है। तुर्की की मक्कारी देखिए कि जिस अजरबैजान में वो ईरान के हेलीकॉप्टर का सर्च ऑपरेशन कर रहा था, उसी अजरबैजान को तुर्की अकिंसी बेचना चाहता है। तुर्की जानता है कि अजरबैजान की अर्मीनिया से जंग चल रही है। अर्मीनिया को लगातार भारत अपने हथियार भेज रहा है, खासतौर पर पिनाका रॉकेट सिस्टम। ऐसे में तुर्की भी अजरबैजान को लगातार अकिंसी यूएवी बेचने के चक्कर में लगा हुआ है।